हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। तो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे वीडियो Transcription के ऊपर। तो आप ये इमेज देख सकते हो ओवरव्यू ऑफ Transcription का। तो इसमें आ, जो है आरएनए का सिंथेसिस ओनली एक ही टेम्पलेट पे होता है, न कि दोनों पे, और एक ही टेम्पल पे, टेम्पलेट पे सिंगल स्ट्रैंड आरएनए का सिंथेसिस होता है, ठीक है। और इसका एक स्पेसिफिक रीजन होता है, स्पेसिफिक एक जीन को Transcription करने का, ठीक है। और because ज़रूरत पड़ने पर अलग-अलग आरएनए का सिंथेसिस होता है, उस अलग-अलग आरएनए का अलग-अलग काम होता है, प्रोटीन निर्माण, अलग-अलग प्रकार के प्रोटीन निर्माण करते हैं। तो आप देख सकते हो ये है कोडिंग स्ट्रैंड जिस पे सिंथेसिस नहीं हो रहा है, और जिस पे सिंथेसिस हो रहा है वो होता है template strand, non coding nonsense strand. तो इसको नॉन कोडिंग नॉनसेंस क्यों बोलते हैं इसको? बिकॉज इस पे जो न्यू स्ट्रैंड का सिंथेसिस हो रहा है उसका जो सीक्वेंस होगा वो इसके कॉम्प्लीमेंट्री होगा ना, और इसके कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस वो इसके है, ठीक है। तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस इसका है, मतलब जो नया डीएनए आरएनए सिंथेसिस हो रहा है उसका सीक्वेंस इसके बराबर होगा ना, तो ये होगा कोडिंग स्ट्रैंड। और यही आ, तो इसलिए ये non, non coding nonsense code template होता है, ठीक ले, ठीक है। तो ये RNA polymerase आएगा और आगे इसका Elongation हो रहा है, आप देख ही सकते हो फाइव डैश टू थ्री डैश में आरएनए का सिंथेसिस हो रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं। सो Transcription इन prokaryotes में देख लेते हैं। The process of synthesis of RNA by copying the template strand of DNA is called transcription. During replication, entire genome is copied. Replication में, replication में पूरे जीनोम का कॉपी होता है, लेकिन Transcription में पूरे जीनोम का Transcription नहीं होगा। ओनली स्पेसिफिक जिस, जिस जीन का हमें आवश्यक है उसी जीन का हमें Transcription होगा। तो रेप्लिकेशन में तो इंटायर जीनोम का कॉपी होता है, but in transcription only the selective portion of genome is copied. Okay, during replication the enzyme involve in the transcription is RNA polymerase. RNA उसमें डीएनए polymerase था, इसमें RNA polymerase है, दो जो एनटीपीज है वो जोड़ता जाएगा, ठीक है। Unlike DNA polymerase it can initiate transcription by itself. Okay, it does not required primase. Primer जो हमने रेप्लिकेशन में देखा था, प्राइमर uh, जो uh, पहले जोड़ना पड़ता है फिर उसके ऊपर डीएनए polymerase जुड़ता है, यहाँ पे primase की आवश्यकता नहीं है। More exactly it is a DNA dependent RNA polymerase. तो वह है डीएनए dependent RNA polymerase आएगा जो कि सीधा डीएनए की सिंगल स्ट्रैंड पे पहले बाइंड हो जाएगा, फिर आगे इनिशिएट कर देगा, प्राइमर की ज़रूरत नहीं होगी।
सो, ये एक और आप डायग्राम देख सकते हो। इसमें <clears throat> ये रिवाइंडिंग ऑफ डीएनए वापस से रिवाइंडिंग होता जाएगा, जहाँ से ये Transcription कंप्लीट होगा, ये वापस से अप, अपने आप रिवाइंड होता जाएगा, पीछे से पीछे चलता जाएगा। और ये ओनली बबल टाइप में, ये ट्रांसक्रिप्शनल बबल बोलते हैं इसको, ये इसका ही formation होगा और पीछे से जैसे ही Transcription कंप्लीट होता जाएगा वैसे वापस रिवाइंड होता जाएगा। और ये coding strand in non coding के बारे में हमने बता ही दिया आपको। इसके बाद डीएनए रेप्लिकेशन में हमने हमने डीएनटीपीस जोड़े थे, लेकिन बिकॉज वहाँ पे डीएनए बना रहे थे हम, यहाँ पे आरएनए बनेगा तो एनटीपीस जुड़ेंगे, ठीक है। डीएनटीपीस डीऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक अम्ल के लिए डीऑक्सी मतलब डीएनटीपीस जुड़े थे, इसमें एनटीपीस जुड़ेंगे, ठीक है। और ये R N A D N A hybrid है, ये आरएनए है, यहाँ पे ये डीएनए हाइब्रिड हो रहा है, ठीक है। और अनवाइंडिंग हो रहा है यहाँ पे, और nucleotide being added to the three dash end of the RNA. आपको पता ही है क्योंकि थ्री डैश थ्री डैश छीरे पे क्या होता है, ओ एच ग्रुप होता है, वहीं पे ही फॉस्फेट ग्रुप जो है वहाँ पे बॉन्ड बनेगा, तो three S three dash end पर ही आ, जो है वो आगे जुड़ते जाएंगे, तो polymerase आगे, ठीक है। तो ये था ओवरऑल प्रोसेस। तो आगे हम विस्तार में देखेंगे। So the The step of transcription. Transcription is an enzymatic uh, process. The mechanism of transcription complete in three uh, major step. Initiation, initiation, elongation, termination वही वाला, ठीक है। Initiation में भी पहले क्लोज कॉम्प्लेक्स formation होगा, ओपन कॉम्प्लेक्स होगा, formation होगा, फिर टर्सरी कॉम्प्लेक्स formation होगा। उनके बारे में हम देखेंगे आगे वीडियो में, इसी वीडियो में।
सो Termination भी Termination भी हमारे पास uh, दो प्रकार से होंगे, एक तो रो dependent और रो इंडिपेंडेंट प्रकार के होंगे। रो एक जो एंजाइमिक एक्टिविटी एंजाइम है उसके बारे में आगे देखेंगे। तो initiation से शुरू करते हैं। The transcription is initiated by RNA polymerase holoenzyme. Holoenzyme के बारे में आगे भी हम देखेंगे। बहुत सारे जो प्रोटीन है, बीटा बीटा डैश अल्फा, वो मिलके होलो एंजाइम बनाते हैं। From a specific point called promoter, promoter sequence, एक promotor स्पेसिफिक sequence होगा जहाँ पे उस आइडेंटिफाइड होकर RNA polymerase bind होगा, वहाँ से initiation होगा, ठीक है। इसके बारे में भी आगे थोड़ा देखेंगे हम, don't worry about it. So bacterial RNA polymerase is the principal enzyme involved in transcription. Single RNA poly-, uh, polymerase is found in bacteria, which is called core polymerase, and it consists of, uh, core polymerase, uh, alpha, beta, beta dash and, uh, omega, I think. तो ये सब units मिलकर uh, बना होता है core. uh, ये single polymerase ही पूरा transcription कर सकता है और एक सिग्मा फैक्टर होता है जो आइडेंटिफिकेशन के लिए होता है, वो सारा मिलके होलो एंजाइम बना लेता है, ठीक है।
So the core enzyme यहाँ आ गया ना, core enzyme bind to the specific sequence on template DNA strand called promoter. तो वो कोर जो एंजाइम है कौन सा, alpha beta beta dash omega, इनका भी अलग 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 काम होता है, जैसे कि बीटा का वो हेलिकेज एक्टिविटी में आगे हम देखेंगे। तो the binding of core polymerase to promoter facilitated specified by sigma factor, sigma seventy in case of E coli. तो ये सिग्मा फैक्टर बाइंड होता है core promoter से, आ, मतलब अल्फा बीटा बीटा डैश और गामा सब यूनिट मिलकर core promoter बनाता है। इसके भी अल्फा सब यूनिट जो बाइंड करेगा और जो कि हेल्प करता है promoter के ऊपर आइडेंटिफाई करके promoter के ऊपर असेंबली करने का। तो आ, सिग्मा फैक्टर के जुड़ने के साथ ही वो core promoter बदल जाता है holoenzyme में, core enzyme holoenzyme में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो prokaryotic RNA polymerase holoenzyme, holoenzyme में आएगा, सिग्मा फैक्टर भी साथ में आ जाएगा, ठीक है। और तो सब यूनिट अल्फा है, आ, इसके हम फंक्शन भी देख लेंगे। आ, इसका साइज होता है thirty six point five kilo dalton, okay, और मॉलिक्यूल इसके टू है, और फंक्शन है इसका chain initiation and interaction with regulatory protein, regulatory protein के साथ इंटरेक्शन में रहता है ये। बीटा, बीटा, बीटा डैश का का, बीटा है एक सौ इक्यावन किलो डाल्टन साइज का होता है और इसका एक मॉलिक्यूल बीटा का, और चेन initiation and elongation में इसका मेन काम होता है, initiation and elongation में, ठीक है। और बीटा डैश है साइज इसका 155 किलो डाल्टन, इसका एक मॉलिक्यूल है और डीएनए बाइंडिंग का ये काम करता है। और सिग्मा 70 किलो डाल्टन का होता है और ये promoter रिकॉग्नाइजेशन का काम करता है, हमने पहले ही देखा इसका फंक्शन है, ठीक है। So the core, uh, core polymerase along with core polymerase with sigma factor is called holoenzyme. RNA polymerase holoenzyme हो जाएगा वो सारा मिलके सिग्मा के साथ। In case of E coli promoter consist of two conserved sequence five T T five dash पे uh, से शुरू होकर T T G A C A इस प्रकार के सीक्वेंस होते हैं ई कोलाई के promoter में। एट माइनस पैंतीस एलिमिनेट एलिमेंट माइनस पैंतीस मतलब अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का तो आपको पता ही होगा। आ, जैसे कि आ, जैसे कि ये जीरो है, इधर से आ, इधर की साइड उसका आरएनए का सिंथेसिस होना शुरू होता है तो वो होता है डाउन स्ट्रीम। ये प्लस जीरो है, इधर प्लस होता है जितने भी नंबर आते हैं सीक्वेंस के हिसाब से, जैसे ये पहला नंबर नाइट्रोजन बेस है तो प्लस वन, और इधर डाउन अप स्ट्रीम में जब हम देखते हैं तो माइनस का होता है, ठीक है, तो माइनस में लिखे जाते हैं। और यहाँ पे पैंतीस पैंतीस वाले जो सीक्वेंस है माइनस पैंतीस, उस पर ये T T G A C A वाले सीक्वेंस होते हैं। And टी ए टी ए जो है कि टाटा बॉक्स आप सभी को पता है माइनस टेन पे होते हैं, ठीक है। In case of E coli T A T A A T minus ten पे, ठीक है। These sequence are upstream, upstream में हमने देखा to to the site from which transcription begin. Being of holo holoenzyme to to conserve sequence of promoter form close complex. तो ये कह रहा है कि जो binding, binding sorry binding of holoenzyme, holoenzyme मतलब सिग्मा के साथ में जो भी है अल्फा बीटा बीटा डैश होएगा, तो ये सारे जब जो promotor के हमने दो प्रकार के जो कंजर्व सीक्वेंस बताए उस पर अगर वो बाइंड हो जाते हैं तब वो क्लोज कॉम्प्लेक्स का formation माना जाता है। सक्सेसफुली बाइंडिंग जब भी हो जाता है वो क्लोज कॉम्प्लेक्स का formation हो जाता है। तो क्लोज कॉम्प्लेक्स का formation हमने देख लिया है, ठीक है, इनिशिएशन में। In some bacteria the altered promoter may exist with contain upstream element and some may contain extend minus ten element rather than minus पैंतीस। तो वेरिएशन होता है इनमें भी अलग अलग बैक्टीरियाज में। सो इकोलाई में अगर ये इकोलाई का है डायग्राम, माइन सिग्मा है माइनस सिग्मा सेवेंटी टाइप का होता है इसमें। आरएनए ये polymerase है, इसमें हम देख रहे हैं ये सिग्मा फैक्टर है, ये रिकॉग्नाइज करके बाइंड करने में हेल्प करता है core enzyme को। ये इसमें माइनस रीजन में हमने देखा, ऊपर भी पढ़ा T A T A A T sequence होता है, टाटा बॉक्स जिसे बोलते हैं। ये promotor है, promotor में दो कंजर्व सीक्वेंस है जिसको आइडेंटिफाई किया जाता है सिग्मा फैक्टर के द्वारा। ये है माइनस पैंतीस वाला अपस्ट्रीम वाला ही है, ठीक है। और जैसे कि यहाँ से transcription स्टार्ट साइट है, यहाँ से इस जीन, इस जीन का transcription होने वाला है, तो इससे आगे आगे का प्लस होगा और इस इधर वाले का माइनस होगा, मतलब इधर वाला अपस्ट्रीम होगा, इधर वाला डाउन स्ट्रीम होगा। सो, हमने बात किया अभी क्लोज कॉम्प्लेक्स, तो binding of RNA polymerase holoenzyme to the promoter sequence form close complex. तो क्लोज कॉम्प्लेक्स में भी जो माइनस टेन वाला सीक्वेंस होता है तो उसको रिकॉग्नाइज किया जाता है अल्फा हेलिक्स के द्वारा। तो जो सिग्मा, जैसे कि सिग्मा प्रोटीन हमारा सिग्मा, तो वो डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन होता ही आपको पता है, क्योंकि डीएनए पर ही बाइंड करके रिकॉग्नाइज करेगा ना वो, तो वो उसकी भी अल्फा हेलिक्स की है वो माइनस टेन वाले सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करके करेगी, और जो माइनस पैंतीस वाले सीक्वेंस थे उसको recognise sorry helix turn helix उसको रिकॉग्नाइज करेगा माइनस पैंतीस वाले को, ठीक है। तो अब हम ओपन कॉम्प्लेक्स देखते हैं। After formation of close complex the RNA polymerase holoenzyme separate दस से चौदह बेस, दस से चौदह बेस याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट। दस से चौदह बेस एक्सटेंडिंग फ्रॉम माइनस ग्यारह टू प्लस थ्री कॉल्ड मेल्टिंग। तो जो माइनस ग्यारह से वा, वाला सीक्वेंस होगा ना, जैसे कि ये जीरो वाला सीक्वेंस है, आगे के जीन का कॉपी करना है हमें, आरएनए बनाना है, ठीक है। तो उससे जो पहले के जो पहले के ग्यारह वाला सीक्वेंस होगा ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ नौ दस ग्यारह, ये माइनस ग्यारह वाला सीक्वेंस है ना, यहाँ से और प्लस तीन यानी आगे का एक दो तीन यहाँ तक का जो है उसका मेल्टिंग हो जाएगा, ठीक है। वो डबल हेलिक्स वो खुल जाएगा, ठीक है। तो वो खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा, मेल्टिंग मेल्ट हो जाएगा माइनस ग्यारह से प्लस तीन का। So that open complex is form, इसको ओपन कॉम्प्लेक्स फॉर्म बोलते हैं। This changing from complex close complex to open complex is called isomerization, इसे आइसोमेराइजेशन कहते हैं, ठीक है। सो, आगे हम देखेंगे टर्सरी कॉम्प्लेक्स। तो उससे पहले हम ये डायग्राम देख लेते हैं, ठीक है। तो ये है RNA polymerase एंजाइम जो कि यहाँ पे ओपन कॉम्प्लेक्स हो रखा है, आप देख सकते हो, Transcription बबल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सीक्वेंस डीएनए के ओपन हो जाएंगे Transcription होने के लिए। तो जहाँ यहाँ से अगर ये ओपन हो जाएंगे तो इस इसके कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए बनना, सिंथेसिस होना शुरू हो जाएगा थ्रू RNA polymerase enzyme. तो यहाँ पे एक एक आर एन टी पीज है वो आ रहे हैं और यहाँ पे जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। Because यहाँ पे थ्री डैश ओ एच है वो खुला रह रहा है क्योंकि थ्री डैश फाइव डैश तो ये है न्यू आर एन ए का, और यहाँ पे अपनी automatic three dash O H बन रहा है, थ्री डैश साइड बन रही है। और यहाँ पे जो है एन टी पी जो कि न्यू आ रही है उसके फाइव डैश एंड वाला ओ फॉस्फेट ग्रुप है वो इसके थ्री डैश से बॉन्ड बना लेगा और न्यू आगे आर एन ए की चेन इलोंगेट होती जाएगी, ठीक है। और ये क्लैंप आपको सभी को पता है स्पीड इंक्रीज करने के काम आता है, ठीक है। सो, आगे हम देख लेते हैं RNA polymerase start synthesize nucleotide, आगे स्टार्ट न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस करना शुरू कर देगा, आगे एनटीपीज है वो जोड़ना शुरू कर देगा। It does not require the help of primer. Primase, primase enzyme जब आएगा प्राइमर बनाता है, उसके प्राइमर की रिक्रूटमेंट यहाँ पर नहीं है, because जो है हमारा polymerase वो डीएनए बाइंडिंग होता है, तो वो डीएनए पे बाइंड करके, डीएनए dependent होता है, तो उस पर बाइंड करके सिंथेसिस कर सकता है, ठीक है। तो if the enzyme synthesize short RNA molecule, short RNA molecule of less than ten base pair, तो शुरुआती में क्या होता है वो हम हाँ यहाँ पे देख रहे हैं, जो शुरुआत में क्या होता है जब इलोंगेट होना, होना से पहले इनिशिएशन में जब शुरुआती होता है ना उसका Transcription होना, तो जब दस से कम के वो जब शॉर्ट फ्रेगमेंट बनाना शुरू करता है तो वो आगे इलोंगेट नहीं हो पाता है, ठीक है। इस चीज़ को क्या बोलते हैं, abortive initiation. It's called abortive initiation. This is because Sigma three point two, sorry, हाँ, sigma three point two acting as mimic of RNA, mimic of RNA and it, uh, lie at middle of RNA exit channel in open complex. So mimic मतलब होता है नकल एक प्रकार से, ठीक है। तो वो एक ऐसा स्थल होता है, एक स्थान होता है, ठीक है, जो एग्जिट चैनल, अ, का मिड में होता है ये। तो उस टाइम, अ, दस न्यूक्लियोटाइड से कम सिंथेसिस होता है तो वो एग्जिट से बाहर निकल जाता है और वहीं से उसका अबॉर्ट हो जाता है। अबॉर्ट मतलब वहाँ पे उसका, अ, जो है छोटे-छोटे फ्रेगमेंट करके बाहर निकलते रहते हैं, इलोंगेट आगे नहीं हो पाता है, ठीक है। सो, uh, इसको हम बोलते हैं, अबॉर्टिव इनिशिएशन बोलते हैं। आगे देखेंगे हम exit, when the RNA polymerase manage to synthesize RNA more than ten base pair, तो ज़्यादा दस से ज़्यादा बेस पेयर से सिंथेसाइज करने में मैनेज हो जाता है, तो, uh, it eject, uh, it eject the sigma three point two region and RNA further elongate and exit from RNA exit channel. तो आरएनए एग्जिट चैनल से आगे चले जाएगा और दस से ज़्यादा सिंथेसाइज करने लग जाएगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं this is the formation of tertiary complex, ठीक है। तो टर्सरी कॉम्प्लेक्स आगे, अ, जाने के बाद में टर्सरी कॉम्प्लेक्स formation बोलते हैं इसको, ठीक है। सो, अब देख लेते हैं elongation के बारे में। हमने initiation देख लिया है, elongation देखते हैं। After synthesis of RNA more than ten base pair the sigma factor is eject, ejected. Sigma factor ejected, sigma factor को छोड़ दिया जाता है। अब सिग्मा फैक्टर की कोई आवश्यकता नहीं है, उसका बस रिकॉग्नाइजेशन करने का काम था, उसका कोई आवश्यकता नहीं है, उसको इजेक्ट कर दिया जाता है सिग्मा फैक्टर को, सिग्मा एंजाइम को। ओके, एंड एंजाइम जो core enzyme जो बचा था, alpha alpha dash beta, beta beta dash वाला, अल्फा बीटा बीटा डैश और ओमेगा वाला, ठीक है, वो अब आगे, प्रोसेस फर्दर मूव करेगा along five dash to three dash direction, continuously synthesis RNA, RNA को five dash to three dash synthesis करेगा। The synthesis RNA exit from RNA exit channel, हमने पीछे देखा बात किया आरएनए एग्जिट चैनल था, उसको उससे एग्जिट हो जाता है, वहाँ से फिर elongation होना शुरू करता है। The synthesize RNA is proof read by hydrolytic editing, proof reading भी की जाती है ताकि कोई, ठीक है गलती ना हो जाए। For this the polymerase back track by one or more nucleotide and cleave the RNA. अगर कोई गलती हुई, हुई हो तो गलत आरएनए अगर जुड़ गया हो या फिर कुछ किसी भी प्रकार की म्यूटेशन देखने को मिलता है तो वह थोड़ा बैक आता है, फिर क्लीवेज करता है उस न्यूक्लियोटाइड को, न्यू राइट न्यूक्लियोटाइड का formation करता है। RNA removing the error, remove कर देता है एरर को and synthesize the correct one, ठीक है। तो करेक्ट वाले जो भी होगा उसको करेक्ट को ऐड करेगा न्यूक्लियोटाइड को। तो द ग्री फैक्टर, The Gre factor enhance this proof reading process. तो आ, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है द ग्री फैक्टर जो कि इन्हेंस करता है तो प्रूफ रीडिंग को। तो ये भी नेट लेवल नेट एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये याद रखने रिमेंबर करने का है टॉपिक बढ़िया, ठीक है। Pyrophospholytic editing another mechanism of removing altered nucleotide, ये दूसरा पायरोफॉस्फेटिंग का है, ठीक है। तो पहला हमने देखा हाइड्रोलाइटिक एडिटिंग, दूसरा भी होता है पायरोफॉस्फोलाइटिक, ठीक है, एडिटिंग। तो Termination देखते हैं अब। Termination में हमने देखा दो मैकेनिज्म, रो इंडिपेंडेंट और रो dependent. तो रो dependent इंडिपेंडेंट देखते हैं पहला। रो इंडिपेंडेंट में रो जो फैक्टर होता है उसके बिना ही Termination होता है, तो वो होता है हेयर पिन लूप बनाकर, ठीक है, हेयर पिन लूप बनाकर बिकॉज, और हेयर पिन लूप और लास्ट में जो है सीक्वेंस होता है पॉली ए जो कि ऐड कराता है पॉली यू लास्ट में सीक्वेंस एम आर एन ए में, ठीक है। तो लास्ट में पॉली ए सीक्वेंस होता है वो इशारा करता है Termination को, और उससे पहले जो है सीक्वेंस होते हैं ऑलमोस्ट डीएनए की सिंथेसिस पे यहाँ पर, जो कि यहाँ पर दिख रहे हैं सिंथेसाइज हो चुके हैं। जैसे कि डीएनए में यहाँ होते हैं C G C G C G G C rich sequence होते हैं, जी सी रिच सीक्वेंस होते हैं, जिससे जी सी रिच एम आर एन ए भी सीक्वेंस बन जाते हैं। और बीच में स्पेस करके होता है इसमें, जैसे यहाँ पे स्पेस है, यहाँ पे जी सी रिच नहीं है, यहाँ पे है जी सी रिच और यहाँ पे है, तो इससे क्या होगा, जो ये और ये, ये वाला और ये वाला पार्ट है हेयर पिन लूप बना लेगा, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये जी सी रिच आ जाएगा एम आर एन ए में, यहाँ पे भी आ जाएगा और दोनों बॉन्ड बना लेंगे क्योंकि को दोनों कॉम्प्लीमेंट्री होंगे जी और सी, और हेयर पिन लूप का formation कर लेंगे। और इससे भी आगे हम देखेंगे Termination होता है, ठीक है, हेयर पिन लूप का formation हो रखा है, ठीक है। So, uh, in this mechanism transcription is terminated due to uh, the specific sequence in terminator DNA. Terminator DNA में specific sequence uh, के कारण होता है ये termination. The terminator DNA contain inverted repeat, inverted repeat जो हमने जी सीरीज सीक्वेंस देखा, तो inverted repeat which cause complementary pairing as transcript RNA form hairpin loop structure. This inverted repeat is followed by a larger number of T, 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 uh, almost eight base pair, ठीक है। On template DNA, on template DNA पे, जिससे क्या है कि उसमें the uracil appear in RNA, RNA में लास्ट में टेल में हमने देखा यूरेसिल सीक्वेंस होता है, तो वो सिग्नल है एक प्रकार का कि Termination के लिए। The load of hairpin structure is not tolerated by A U base pair.
So the RNA get separated from RNA DNA heteroduplex. So आगे देख लेते हैं हम रो dependent, uh, termination के बारे में। So prokaryotic, uh, transcription Rho dependent का ये ओवरव्यू ऑफ, uh, इमेज है। Uh, Rho attached to the recognition site, एक रिकॉग्नाइजेशन साइट होती है Termination साइट, जहाँ पे रो, uh, है, रो फैक्टर है वो रिकॉग्नाइज करके बाइंड होता है। और वहाँ पे ऑब्वियसली आप भी, uh, बता सकते हो एटीफेज एक्टिविटी के दौरान शायद, uh, ब्रेकिंग, uh, होगा और उसको, uh, सेपरेट कर दिया जाएगा न्यू आरएनए स्ट्रैंड को। ओके, तो Rho unwinds, uh, DNA RNA hybrid unwind करते हैं, uh, termina-, termination RNA polymerase Rho and RNA, ये वो, वो डायग्राम है। RNA polymerase pause at terminator, यहाँ पे RNA polymerase स्टॉप हो जाएगा, आगे elongate नहीं होगा, ठीक है। So, uh, in this mechanism transcription is terminated by Rho factor, Rho protein. It is ringed shaped, एक रिंग, uh, रिंग शेप का होता है ये। Uh, single strand binding ATPase protein, single strand binding single strand पे बाइंड करेगा और ये एटीफेज एक्टिविटी रख के रखता है ये। The Rho, uh, protein bind the single strand stranded RNA as it exit, uh, from polymerase enzyme complex. Uh, polymerase enzyme complex, uh, जैसे ही आरएनए एग्जिट करता है वहाँ पे, uh, बाइंड करता है, ठीक है। So, uh, exit from polymerase enzyme complex and hydrolyze, hydrolyze activity, ATPase activity, hydrolyze, uh, the RNA from enzyme complex. Okay, so, so the, uh, Rho protein does not bind to the those RNA whose protein is being translated, rather but, but rather it bind to RNA after translation. Translation, do you know all, all know about, aware about what is translation? Translation is the process which, uh, uh, mRNA is trans, uh, cri-, uh, translation in protein or either in enzyme, convert in enzyme. Okay, in bacteria transcription and translation occur simultaneously, uh, so the um, Rho protein, Rho protein bind the RNA after translation is complete, but transcription is still on. Okay, so, uh, hope you all understand all about this process transcription. So हमने आज देख लिया, uh, you, uh, prokaryote में Transcription. तो, uh, थोड़ा सा भी अगर आपको समझ में आया और यूजफुल हुआ है थोड़ा सा भी आपके लिए, आपकी लाइफ में, आपके स्टडी करियर में, तो कमेंट करना यार और सब्सक्राइब कर देना यार चैनल, मेन बात यह है सब्सक्राइब कर दो यार। ओके, और कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बाय, सब्सक्राइब कर देना, बाय बाय बाय।